जब प्यार किया तो डरना क्या, प्यार किया तो डरना क्या, जब तक हिंदी सिनेमा रहेगा, तब तक मुगले आजम का नाम रहेगा जब जब भारतिय सिनेमा का जिक्र होता है तब उन फिल्मों का जिक्र जरूर होता है जिन्होंने भारतिय सिनेमा की पहचान बदल कर रख दी उनमें से ही एक फिल्म है मुगले आजम इंडियन सिनेमा की आइकॉनिक फिल्म मुगले आजम 1960 में रिलीज हुई थी और इसे डारेक्ट किया था के आसिफ ने जिन्होंने अपनी पूरी लाइफ में सिर्फ तीन फिल्में बनाई वैसे के आसिफ के ऊपर मैं जल्द ही एक अलग से वीडियो बनाऊंगी अभी हम बात कर रहे हैं फिल्म मुगले आजम की मुगले आजम में लीड रोल में थे पृतिवी राज कपूर, दिलिप कुमार, मदुबाला और दुर्गा खोटे ये फिल्म अनार कली और शहजादा सलीम की अधूरी लव स्टोरी पर बेस्ट है इस फिल्म में प्यार, परिवार, युद्ध और वफादारी को डिरेक्टर ने बहुत अच्छे से प्रिजन किया है जितनी खास ये फिल्म है उससे कहीं ज्यादा खास इस फिल्म के बनने की कहानी है तो आईए जानते हैं जिस तरह से मुगले आजम को फिल्म आया गया है उसे देख कर ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये बॉलिवुड की सबसे महंगे फिल्मों में से एक फिल्म है इस फिल्म की कॉस्ट्यूम्स की सिलाई दिल्ली में की जाती थी और कॉस्ट्यूम्स में नकासी सूरत में की जाती थी जुल्री हैदराबाद में बनाई गई थी और जूते आगरा में बनाए गए थे, मुकुट कोलहपूर में बने थे और हतियार राजस्थान में इस फिल्म में 2000 उट और 4000 घोडे यूज किये गए थे, केवल इनी उटो और घोडो पर करीब देड़ लाग खर्च किये गए थे ये रकम उस समय बहुत ज्यादा हुआ करती थी इतनी शिद्दत से इस फिल्म को बनाया गया है कि इसको बनाने की कहानी पर भी फिल्म बन सकती है ये फिल्म उस दौर में बनी थी, जिस दौर में इंडिया में फिल्म मेकिंग में इतनी टेकनलोजी नहीं थी विएफेक्स नहीं था, इस फिल्म में जो युद्ध के सीन दिखाए गये हैं, वो रियल हैं सीन में हाथी घोड़े के साथ साथ, जितने भी सैनिक दिखाए गये हैं, वो भी रियल हैं आज की दौर में इस तरह के सीन VFX की मदद से क्रियेट किये जाते हैं इस फिल्म का सबसे महगा गाना जब प्यार किया तो डरना क्या इस गाने को 105 बार लिखने के बाद फाइनल किया गया था दोस्तों जब हम इस गाने को सुनते हैं तो ये गाना थोड़ा सा इको साउंड करता है दरसल इस गाने को लता मंगेशकर ने स्टूडियो के वाश्रूम में रिकॉड किया था क्योंकि उस समय पर रिवोबरेशन यानि की इको इफेक्ट नहीं हुआ करती थी और इस गाने में इको इफेक्ट इसलिए चाहिए थी क्योंकि इस गाने को शीष महल में पिक्चराइज किया जाना था गाने में जो खुबसूरत शीष महल दिखाया गया है दरसल उसका सेट लगाया गया था और इसके शीषे बेलजियम सिमगाय गये थे इस सेट की कीमत इतनी ज्यादा थी कि इतने में तो उस समय बड़ी बजट की फिल्म बन जाया करती थी फिल्म के एक और गाने ऐ महबबत जिन्दाबाद इस गाने के लिए महम्मद रफी के साथ सव गायकों से कूरस गवाय गया था इंडियन क्लासिकल म्यूजिक पूरी फिल्म में यूज किया गया है जो फिल्म के गानों और सीन में चारचान लगाता है रिपोर्ट्स के मुताबिक इस आइकॉनिक फिल्म को बनने में लग गया था करीब 16 साल का समय कहा जाता है इस फिल्म का प्री पोड़क्शन 1944 में स्टार्ट हुआ था और 1960 में ये फिल्म रिलीज हुई जब 1946 में इस फिल्म की शूटिंग शुरू हुई तब अकबर के कैरेक्टर में चंद्रमोहन, सलीम के कैरेक्टर में डी के सप्रू और अनार कली के कैरेक्टर में नर्गिस्थीन इसके बाद 1947 में देश का बटवारा हो गया जिसकी वजह से देश के हालात बहुत बिगड गए और financially issue की वजह से फिल्म की shooting रुख गई इसी बीच खबरे आई कि मुगले आजम अब नहीं बन रही है तब डिरेक्टर कमल अमरोही ने इसी subject पर फिल्म बनाने की planning की और इस बात का पता जब डिरेक्टर के आसिफ को चला तब उन्होंने कमल अमरोही से बात की और के आसिफ ने बताया कि उनकी फिल्म मुगले आजम बंद नहीं हुई है तब कमल अमरोही ने इस subject पर फिल्म बनाने की planning ड्रॉप कर दी और जब मुगले आजम की shooting फिर से start होई तब फिल्म की पूरी cast चेंज हो गई थी जिसमें अकबर के किरदार में पृत्वी राज कपूर, सलीम के किरदार में दिलिप कुमार और अनार कली के किरदार में मधुबाला थी और मधुबाला को अनार कली के character के लिए director के आसिफ को नर्गिस ने recommend किया था shooting के दौरान मधुबाला heart dishes से जूज रही थी जिसकी वज़ा से वो कई बार सेट पर बेहोश भी हो जाती थी जेल का sequence शूट करते वक्त मधुबाला को skin allergy भी हो गई थी तमाम परेशानियों के बावजूद मधुबाला इस फिल्म की shooting पूरी करना चाहती थी director के आसिफ को मुगले आजम बनाने का आइडिया director आर्देशिर इरानी के फिल्म अनार कली देख कर आया था ये वही आर्देशिर इरानी हैं जिन्होंने इंडियन सिनेमा को पहली टॉकी फिल्म यानि की बोलिती हुई फिल्म दी और वो फिल्म थी आला मारा दोस्तों आला मारा पे भी मैं जल्दी वीडियो बनाऊंगी के आसिफ जब मुगले आजम बना रहे थे उस वक्त उनके पास direction का ज़्यादा अनुभव नहीं था लेकिन उनके पास एक vision था एक सोच थी जिसे वो बड़े पर बिखेरना चाहते थे अपने दोर के director से अलग और आगे की सोचने उन्हें उस मुकाम तक पहुचाया जिसके वो हकदार थे कहा जाता है कि इस फिल्म के production में के आसिफ को इतनी ज्यादा financial problem हो चुकी थी कि उन्होंने पान और cigarette भी उधार लेना शुरू कर दिया था यह फिल्म करीब देड़ करोड में बनी थी और जिस बजट में यह फिल्म बनी थी उस दौर में करीब 25 बड़ी फिल्में बन जाती थी इस फिल्म ने box office पर 11 करोड का collection किया था मशहूर सिंगर बड़े गुलाम अली खान ने इस फिल्म में दो गाने गाय थे जिसके लिए उन्होंने 25 हजार रुपए की फीस ली थी और ये रकम उस दौर में किसी हीरो की फीस से ज्यादा थी पहले इस फिल्म का हिस्सा बॉलिवुड के किंग खान याने शाहरुख खान के पिता मीर ताज मुहम्मद भी थे और इस बात का खुलासा खुद शाहरुख खान ने एक इंटर्विव में किया है दरसल दिलिप कुमार और मीर ताज मुहम्मद बच्पन के दोस्त थे और पडोसी थे इनका घर पाकिस्तान के पेशावर में हुआ करता था लेकिन पाटिशन के बाद ये लोग हिंदुस्तान आ गए पार्टिशन के बाद दिलिप कुमार मुंबई में रहने लगे और मीर ताज मुहम्मद दिली में रहने लगे मीर ताज मुहम्मद बहुत हैंसम थे और वकालत करते थे एक बार मीर ताज मुहम्मद दिलिप कुमार से मिलने बंबई उनके घर पहुचे दरसल मुंबई उस समय बंबई हुआ करती थी दिलिप कुमार ने मीर ताज मुहम्मद को अपने बंबई वाले दोस्तों से मिलवाया जिन में मुगले आजम के डिरेक्टर के आसिफ भी शामिल थे के आसिफ मीर ताज मुहम्मद से मिलने के बाद उनसे बहुत इंप्रेस हुए और के आसिफ ने मीर ताज मुहम्मद को फिल्म में एक कैरेक्टर ओफर किया मीर ताज मुहम्मद को लेकर शूटिंग शुरू भी हुई एक दिन की शूटिंग हुई, लेकिन मीरताज मोहमद एक्टिंग नहीं कर पा रहे थे एक दिन की शूटिंग के बाद, ये कैरेक्टर के आसिफ ने किसी और को दे दिया रिपोर्ट्स के मताबिक वो कैरेक्टर था दुर्जन सिंग का बाद में ये कैरेक्टर अजीत खान ने प्ले किया रिलीज होने से पहले ही इस फिल्म को लोगों ने फ्लॉप बता दिया था लेकिन डैरेक्टर के आसिफ को खुद की मेहनत पर बहुत भरोसा था 5 अगस्त 1960 को जब ये फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज हुई तो टिकेट खिड़की पर 2-3 दिनों तक लंबी लंबी लाइन लगी रही पाकिस्तान, श्रीलंका, बांगलादेश, म्यामार से भी इस फिल्म को देखने के लिए लोग भारता रहे थे उस दौरान ये फिल्म हिंडी सिनेमा की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म साधित होई थी और इसका रिकौर्ड 15 साल तक कोई फिल्म नहीं तोड़ पाई मुगले आजम सबसे ज्यादा स्क्रिन पर रिलीज होने वाली पहली फिल्म थी मुगले आजम पर अवार्ड्स की भी बारिश हुई थी मुगले आजम ने एक नेशनल और तीन फिल्म फेर अवार्ड्स जीते थे ये फिल्म पहली ब्लैक और वाइट फिल्म थी जिसे कलर फॉर्मेट में दोबारा सिनेमा घरों में रिलीज किया गया था मुवी का कलर वर्जन नवेंबर 2004 में रिलीज हुआ था फिल्म की 60 वी साल गिरा का जश्न मनाने के लिए डारेक्टर के आसिफ के बेटे अकबर ने इस फिल्म के स्क्रीन प्ले को आसकर लाइबरेरी को सौप दिया मारगरेट हैरिक लाइबरेरी में इस फिल्म का स्क्रीन प्ले तीन भाषाओं में उपलब्ध है हिंदी, रोमन और इंग्लिश अकबर आसिफ का कहना था कि इस फिल्म का स्क्रीन प्ले कई दिगश फिल्म मेकर्स ने मिलकर लिखा था और ये दुनिया को पता चलना चाहिए अमान, कमाल अमरोही, वजाहत मिर्जा, एहसान रिजवी और के आसिफ ने मिलकर मुगले आजम का स्क्रीन प्ले तयार किया था सलाम है आसिफ साहब और इस फिल्म से जुड़े सभी क्र्यू मेंबर्स को जिन्होंने भारतिये सिनेमा को ऐसी आइकॉनिक फिल्म दी इस फिल्म के सिनोमेटोग्राफर थे आईडी माथूर, एडिटर थे धरमवीर, म्यूजिक दिया था नौसाद साहब ने और लिरिसिस थे शकील बदायूनी और फिल्म के गानों में अपनी आवाज दी थी लता मंगेशकर, मुहम्मद रफी, शमशाद बेगम और उस्ताद ब